टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma और दिग्गज बल्लेबाज Virat Kohli के क्रिकेट करियर पर BCCI का हथौड़ा चल गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसी महीने न्यूजीलैंड के खिलाफ खेली जाने वाली टी ट्वेंटी I series से इन दोनों ही महान खिलाड़ियों को टीम इंडिया में नहीं चुना जाएगा और उनकी अनिश्चित समय तक टीम से छुट्टी कर दी गई है। सिर्फ विराट और रोहित ही नहीं बल्कि तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी और भुवनेश्वर कुमार को भी अब टीम में जगह नहीं मिलेगी। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के एक सीनियर अधिकारी ने इनसाइड स्पोर्ट के साथ खास बातचीत करते हुए कहा, दुर्भाग्य से रोहित विराट समेत सीनियर खिलाड़ियों को न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज के लिए नहीं चुना जाएगा। यह उन्हें ड्रॉप करने के बारे में नहीं है। हमें लगता है कि हमें आगे बढ़ना होगा और भविष्य के लिए टीम तैयार करनी होगी, मगर आखिर में चयनकर्ता ही अंतिम निर्णय लेंगे। बता दें कि श्रीलंका के खिलाफ चल रही टी ट्वेंटी I series में भी इन सीनियर खिलाड़ियों को भारतीय टीम में नहीं चुना गया। हालांकि वनडे सीरीज के लिए रोहित और विराट का चयन किया गया है। दस जनवरी से भारत और श्रीलंका के बीच शुरू हो रही तीन मैचों की एक दिवसीय सीरीज के बाद सत्ताईस जनवरी से न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मुकाबलों की टी ट्वेंटी I श्रृंखला खेली जाएगी। इस सीरीज के बाद इन दोनों देशों के बीच वनडे सीरीज का आयोजन भी किया जाएगा। ऐसे में Virat Kohli और Rohit Sharma पचास ओवर के फॉर्मेट में खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन टी ट्वेंटी टीम से उनकी अनिश्चित समय तक छुट्टी कर दी गई है। खबरों के मुताबिक BCCI चाहता है कि रोहित और विराट समेत कुछ और सीनियर खिलाड़ी इसी साल भारत में खेले जाने वाले ओ डी आई वर्ल्ड कप पर ज्यादा फोकस करें। साथ ही BCCI ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप को मद्देनजर रखते हुए इन खिलाड़ियों को टेस्ट क्रिकेट पर भी ध्यान देने को कहा है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद न्यूजीलैंड दौरे के लिए पांड्या को टीम इंडिया की मेजबानी सौंपी गई थी। वहीं अभी श्रीलंका के खिलाफ चल रही टी ट्वेंटी I series में भी हार्दिक ही टीम इंडिया का नेतृत्व कर रहे हैं। इसके अलावा भारत और न्यूजीलैंड के बीच सत्ताईस जनवरी से शुरू होने वाली टी ट्वेंटी I series में भी इस उनतीस वर्षीय खिलाड़ी को ही कप्तानी सौंपी जाएगी। दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। खबर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल के लिए मैं आपसे विदा लेता हूं, तब तक के लिए धन्यवाद।